CSTA Launchpad के यूट्यूब चैनल में आपका फिर एक बार स्वागत है। तो आज के इस क्लास से हम नया सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। उस सीरीज में हम पूरे के पूरे इलेक्ट्रिकल के Numerical लेने वाले हैं, यानी कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जो भी Numerical आते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। क्यों? तो अगर आपको मेरिट में आना है तो आपको Numerical सॉल्व करते आना बहुत जरूरी है। क्यों? तो आपको पता है जो थियोरेटिकल क्वेश्चन होते हैं, जो रटने वाले हो या होते हैं या तो जो समझने वाले होते हैं, वो कॉमन सभी सभी स्टूडेंट कर देते हैं, नाइन्टी फाइव परसेंट स्टूडेंट कवर कर देते हैं। लेकिन जो नाइन्टी फाइव परसेंट स्टूडेंट क्या करते हैं, थियोरेटिकल कवर करते हैं, उनका Numerical छूट जाता है। सिर्फ पाँच परसेंट ऐसे बच्चे होते हैं जिनका Numerical भी परफेक्ट होता है। अगर आपका Numerical परफेक्ट है यानी कि अभी आप काबिल हो गए हो मेरिट में आने के लिए। क्यों? तो आपको पता है कि आप, हो सकता है आप भी उसमें से हो या तो आपके दोस्त हो, Numerical देखते ही उसको है ना छोड़ देते, Numerical जैसे ही दिखा उसको छोड़ देंगे, बट उतना डिफिकल्ट नहीं होता है जितना आप सोचते हो। अगर आपने भी इसके पहले अगर Numerical छोड़ दिया है किसी एग्जाम में, तो अभी आपको ध्यान में रखना है आज के क्लास के बाद आपका Numerical हंड्रेड परसेंट नहीं छूटेगा, इसकी हम गारंटी देते हैं। ठीक है, तो अभी आज के क्लास से क्या करने वाले हैं, बिल्कुल टॉपिक वाइज, यानी कि एक क्लास में सिर्फ एक ही फार्मूले के ऊपर किस तरह से Numerical पूछ सकते हैं ना, उसको हम कवर तक कर देंगे। जैसे कि आज का क्लास देखेंगे हम, हम ट्रांसफार्मर का Numerical देखने वाले हैं। तो ट्रांसफार्मर में एक ही फार्मूला नहीं, नंबर ऑफ फार्मूले है, नंबर ऑफ अलग अलग Numerical आते हैं। तो जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो आता है एक Numerical EMF equation के ऊपर, यानी कि जो ट्रांसफार्मर का ईएमएफ समीकरण है उसके ऊपर क्वेश्चन बनता है। तो आज के क्लास में पूरे के पूरे क्लास में सिर्फ और सिर्फ एक ही फार्मूला के ऊपर अलग-अलग तरीके के अलग-अलग Numerical लेंगे, जिससे इसके बाद आपको, अ, कभी भी Numerical में प्रॉब्लम नहीं होगा अगर EMF equation के ऊपर नंबर Numerical पूछते हैं तो, यानी कि आपका एक नंबर आराम से बढ़ जाएगा अगर Numerical आता है जो आपके दोस्त छोड़ देंगे। तो जो अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये आपके लिए एकदम अहम पार्ट बनने वाला है, तो एकदम अहम पार्ट होता है कि तो उसी फार्मूला से कभी-कभी क्या होता है, एक थियोरेटिकल भी क्वेश्चन आता है कि, अ, जैसे वैल्यू बढ़ रहा है किसी का कम हो रहा, तो उसी फार्मूले से हम अंदाजा लगा सकते हैं, यानी कि फार्मूले से ही उसको याद करना होता है। तो उसी तरह से Numerical भी क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज का ये हमारा पहला क्लास है जिसमें ट्रांसफार्मर के हम Numerical स्टार्ट कर रहे हैं। ये पूरी सीरीज रहेंगी, पूरी इलेक्ट्रिकल के आपको इसी प्लेलिस्ट में मिलेंगे, यानी कि अगर आपको आगे के पीछे के जितने भी पूरे क्लास देखना है वो सभी अगर देखने के लिए आपको क्या करना है, प्लेलिस्ट में जाना है। तो अभी प्लेलिस्ट की लिंक क्या कर दी हमने, डिस्क्रिप्शन में दे दी। और, और एक सुविधा हमने कर दी यहाँ पे कि अगर आपको ये जो हम लिखेंगे यहाँ पे बोर्ड पे जो सॉल्व करेंगे तो जो सॉल्यूशन रहेगा उसका अगर आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है, हो सकता है कि आपको बार-बार वीडियो देखने को परेशानी हो सकती है, तो उसके ऊपर हमने सॉल्यूशन निकाल दिया कि जो भी हम यहाँ पे पढ़ाएँगे उसका हम पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड करा देंगे। तो वो पीडीएफ अगर डाउनलोड करनी है तो उसका भी लिंक हमने क्या कर दिया है, डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। वहां से आप क्या कर सकते हो, डायरेक्ट सोल्यूशन का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, ताकि आप आराम से क्या कर सके, उसको सॉल्व कर सके, यानी कि आराम से उसका सोल्यूशन देख के आप अंडरस्टैंड कर सके। तो अभी क्लास की तरफ बढ़ने के पहले अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हो तो कॉम्पिटेटिव एग्जाम अगर इलेक्ट्रिशियन आपको एकदम परफेक्टली पढ़ना पढ़ना है, एकदम बेसिक से लेकर एडवांस तक का पढ़ना है, तो हमने एक मास्टर कोर्स बनाया है जिसका नाम है विद्युत ब्रह्मास्त्र। ये ऑल इंडिया में जितनी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम होती है सभी एग्जाम कवर करने के लिए उसके हिसाब से हमें बनाया कि कोई भी स्टेट का कोई भी एग्जाम हो, अगर उसमें इलेक्ट्रिकल का सिलेबस है तो पूरा का पूरा सिलेबस क्या हो जाएगा, उसमें कवर हो जाएगा एक ही कोर्स में। यानी कि आपको पूरे अलग अलग कोर्स लेने की जरूरत नहीं, एक कोर्स में आपका पूरा पढ़ाई हो जाएगा अगर आप इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल से हो तो। तो ये जो भी टेक्निकल एग्जाम होती है उनके लिए बिल्कुल हंड्रेड परसेंट उपयुक्त है। तो इसकी ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप क्या कर सकते हो, ये CSTA Launchpad app download कर सकते हो प्ले स्टोर से और उसका इंट्रोडक्शन वीडियो देख सकते हो ज़्यादा जानकारी के लिए। और अगर आप चैनल पर नए हो तो आपको क्या कर देना है, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना है, ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं हमारे मेन टॉपिक की तरफ। तो यह आज का क्लास पूरा का पूरा बेस है ट्रांसफार्मर का जो EMF equation होता है, यानी कि जो ईएमएफ समीकरण है उसी के ऊपर। तो पहले ये बता देते कि इस इक्वेशन में होता क्या है और कौन से कौन से इसमें पैरामीटर है, ताकि आपको क्वेश्चन समझने में आसानी हो। तो देखिए ये फार्मूला है जो आईएमपी है, बहुत बार इसके ऊपर क्वेश्चन आता है और एकदम आईएमपी अगर आता है क्वेश्चन ट्रांसफार्मर का तो नाइन्टी परसेंट चांसेस होता है कि इसी फार्मूले पे आ जाए। तो देखिए फार्मूला है E equals to four point four four F N और फाइव। तो पहले हम फटाफट पैरामीटर बता देते हैं, हालांकि आपको ये सब पता है, बट हमारा काम है एक बार कि क्लास स्टार्ट करने के पहले आपको पूरा इसका इंट्रोडक्शन दे दे करके, ठीक है। अभी ये ई मतलब क्या हो सकता है, कभी-कभी आपको अप्लाइड वोल्टेज भी बोल सकते हैं, तो ईएमएफ इंड्यूस जो इंड्यूस हो रहा है, यानी कि जो तैयार हो रहा है ईएमएफ वो उसको ई कहेंगे। अभी इस फॉर्मूले में अभी कभी-कभी क्या हो सकता है, कभी स्पेशली क्वेश्चन में प्राइमरी सेकेंडरी ऐसे बोला जा सकता है। जब प्राइमरी सेकेंडरी बोलेंगे, प्राइमरी बोलेंगे तो ये वन रहेगा, ये सब कुछ फ्लक्स भी वन का रहेगा, फ्रीक्वेंसी सब कुछ वन का रहेगा। सेकेंडरी बोलेंगे तो ये टू का रहेगा। तो बट हमने क्या कर दिया, एक ही फार्मूला आपको याद रखना है, पूरे दो फार्मूले करने की जरूरत नहीं है, ना ही प्राइमरी और सेकेंडरी दिमाग में अलग अलग करना है, आपको एक ही है ऐसा समझ के चलना है। जब भी डाटा रहेगा प्राइमरी का देखे तो अपने आप आपको प्राइमरी का ही वैल्यू निकालना है, सेकेंडरी का डाटा देखे तो आपको सेकेंडरी का वैल्यू निकालना है। तो दो दो फार्मूला दिमाग में जगह कर ज्यादा मतलब जगह खत्म करने की जरूरत नहीं है, हम जगह बचा सकते हैं, सिर्फ एक ही फार्मूला आपको क्या करना है, याद रखना है। तो देखिए ई मतलब जो ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है, ठीक है, जो वाइंडिंग में हो रहा है वो वाला ईएमएफ इंड्यूस है, ठीक है, मतलब जो कॉइल में हो रहा है। 4.44 कांस्टेंट है, एफ यानी कि फ्रीक्वेंसी होती है, और एन मतलब क्या होता है, जैसे रोटेटिंग अगर मशीन आ गई तो उसमें एन मतलब क्या होता है, स्पीड होता है। लेकिन ट्रांसफार्मर में हम क्या पढ़ रहे हैं अभी, ट्रांसफार्मर यानी कि जो परिणामित्र है उसके बारे में पढ़ रहे हैं, तो उसमें एन मतलब क्या होता है, नंबर ऑफ टर्न, यानी कि जो कॉइल होता है, कॉइल कितनी बार वाउंड करके, यानी कि जो कंडक्टर है हमारा कितनी बार लपेट के उसके ऊपर कितनी बार वाउंड करते हैं, वो मतलब क्या होता है, एन होता है। और उसके बाद फाई यानी कि फाई यानी कि क्या होता है, फ्लक्सेस होते हैं जो हमारे कॉइल में तैयार हो रहे फ्लक्सेस सप्लाई देने के बाद, करंट फ्लो होने के बाद।
ये पहला फार्मूला हो गया। इसी फार्मूले से दूसरा फार्मूला अराइज हुआ, यानी कि उसी फार्मूले से कभी कभी क्या होता है, अगर डिफिकल्टी लेवल अगर बढ़ जाती है तो ये जो फाई है ना, इसमें कोई बदलने वाला नहीं है। सिर्फ हम फाई का फार्मूले में देखेंगे तो ये जो दूसरा फार्मूला, ये भी फार्मूला क्या आपके लिए एकदम इंपॉर्टेंट यानी कि आईएमपी है। तो इसमें देखेंगे तो फर्क इतना है कि यहाँ पे इस फाई की जगह पे यहाँ पे देखेंगे तो बी ए लिख दिया, बी ए लिखे या तो ए बी लिखे, दोनों भी सेम ही। अभी ये क्यों लिखा है तो देखिए पूरे फार्मूले में सिर्फ आपके पास इतना सा फर्क है। तो आपको अगर पता होगा तो ये बी मतलब क्या है, बाकी का तो पैरामीटर सेम है। बी मतलब क्या होता है अपना फ्लक्स डेंसिटी होता है, ए मतलब क्या होता है एरिया होता है, ए मतलब क्या होता है एरिया होता है, ये ध्यान में रखना। अभी ये आया कहाँ से, तो आपको अगर पता होगा कि मैक्सिमम फ्लक्स डेंसिटी है तो फ्लक्स डेंसिटी का डेंसिटी का फार्मूला होता है B equals to phi by A होता है। फाई यानी कि फ्लक्स और ए मतलब एरिया, यानी कि फ्लक्स पर यूनिट एरिया, ये भी किसका है, फ्लक्स डेंसिटी का फार्मूला है। तो कभी कभी क्या होता है कि आपको गिवन डाटा में फ्लक्स नहीं दिखता है। अभी आपके मन में सवाल आ सकता है ना कि ये दूसरा वाला फार्मूला कब यूज करना है, तो आपको ध्यान में रखना है कि जब आपके पास फ्लक्स गिवन नहीं है, फ्लक्स का वैल्यू है ही नहीं आपके पास, तो तब चल के आपको क्या करना है कि ये बी ए देख लेना है, आपको समझ भी जाएगा, उसमें एरिया देखे रहेगा तो समझ जाना है इसमें फ्लक्स नहीं देखे होगा। अगर सब कुछ देखे समझो तो फ्लक्स भी देखे, बी भी देखे, ए भी देखे, तो ये सिंपल सा फार्मूला, ये सिंपल सा फार्मूला आपको यूज कर देना है जो पहला वाला है। अगर नहीं देखे तभी आपको सेकंड वाला फार्मूला सोचना है, दिमाग में लाना है। तो ये दोनों के ऊपर मतलब पूरा हर क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन लेंगे हर क्वेश्चन अलग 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 रहेंगे, यानी कि एक दूसरे के साथ कोई समानता नहीं रहेंगे, सभी क्वेश्चन अलग रहेंगे, एक ही टाइप के नहीं रहेंगे, बट जितने भी क्वेश्चन रहेंगे पूरे के पूरे क्वेश्चन क्या रहेंगे, इसी फार्मूला पे बेस रहेंगे, ठीक है। तो अभी हम बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। तो ये आज का हमारा पहला क्वेश्चन है। तो पहला क्वेश्चन पहले यहाँ पे 34 नंबर लिखा है, बट आपको समझ लेना है कि ये आज के क्लास का पहला क्वेश्चन है। तो देखिए क्वेश्चन दो लैंग्वेज में हम दोनों भी पढ़ने की कोशिश करते हैं, आपको जो समझता है, जो आप अंडरस्टैंड कर सकते हो उसमें आप पढ़ सकते हो, ठीक है। देखिए ए फिफ्टी हर्ट्ज हम जो इंपॉर्टेंट है उसको हम अंडरलाइन या तो राउंड करते जाएंगे ताकि आपको पता चले कि वैल्यू कौन सी कौन सी। तो देखिए यहाँ पे ए फिफ्टी हर्ट्ज यानी कि हमें फ्रीक्वेंसी देखे, sinusoidal flux देखे, 0.02 वेबर देखे, डब्ल्यू बी यानी कि क्या होता है वेबर होता है, लिंक विद द 55 टर्न्स यानी कि टर्न्स देखे, एन का वैल्यू 55 देखे, transformer secondary. अभी देखो हमने बोला है secondary बोले या तो प्राइमरी बोले, आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं, या तो ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, फार्मूला वही दिमाग में रखना है जो हमने आपको बताया, ठीक है। उसके बाद the RMS value of induce voltage of the secondary is, तो इसमें बोला है कि जो इंड्यूस वोल्टेज होने वाला है यानी कि जो ई की वैल्यू है, ई की वैल्यू हमें फाइंड करने के लिए लगा दिया, यानी कि ई का वैल्यू निकालना है। हम जो Numerical लेंगे अभी थोड़ा सा कम डिफिकल्टी से थोड़ा हाई डिफिकल्टी की तरफ जाएंगे, थोड़ा थोड़ा मतलब डिफिकल्टी लेवल बढ़ाते जाएंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अभी देखो secondary बोले प्राइमरी बोले, हमने पहले बोला उसकी तरफ ध्यान नहीं देना है, मेन सिर्फ इतना देखना है कि डाटा क्या गिवन है। अभी इतना पता चल गया कि ईएमएफ इंड्यूस निकालना है यानी कि हमें ई का वैल्यू निकालना है, इतना तो परफेक्ट हो गया। तो हिंदी में भी पढ़ लेते हैं कि एक 50 हर्ट्ज का ज्यावक्रीय प्रवाह फ्लक्स देखिए उसका 0.02 एक ट्रांसफार्मर माध्यमिक के 55 मोड है, मोड यानी कि वो उनको बोलना है कि टर्न्स है, 55 टर्न्स है।
के साथ लिंक है, तो माध्यमिक प्रेरित वोल्टेज का RMS मान निकाले। प्रेरित वोल्टेज मतलब हमें ई का वैल्यू निकालना है, क्या का वैल्यू निकालना है, ई का वैल्यू। तो अभी देखेंगे, तो अभी जो भी है पहले गिवन डाटा निकाल लेते हैं। तो देखो गिवन डाटा में क्या चाहिए, देखो यहाँ पे कितने पैरामीटर है, ये हो गया एक, ये हो गया दो, तीन और ये हो गया चार। तो चार में से क्या करेंगे, कोई भी क्वेश्चन रहे, चार में से कोई तीन गिवन रहेंगे और एक हमें क्या करना रहेगा, फाइंड करना रहेगा। तो हम क्या करेंगे, एक एक करके हम गिवन निकाल देते। तो देखिए फ्रीक्वेंसी कितना है हमारे पास, इसको मिटा देते हैं, यानी कि और से हम अंडरलाइन कर दे करके देखिए कितना है फ्रीक्वेंसी है 50 हर्ट्ज। तो पहले गिवन निकाल दो, आप दिमाग में निकाल सकते हो तो दिमाग में नहीं निकाले नहीं तो आप लिख के भी निकाल सकते हो। तो फ्रीक्वेंसी हमें देखिए कितना है, 50 हर्ट्ज है, तो ये फ्रीक्वेंसी होगी हमारी 50 हर्ट्ज, ठीक है। ये हो गया फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज। उसके बाद फ्लक्स देखिए 0.02 वेबर, तो ये हो गया फ्लक्स यानी कि ये हो गया फाइव, कितना है 0.02 वेबर, ठीक है। ये यूनिट भी आपको पता रखना है क्यों तो इसके ऊपर थियोरेटिकल भी क्वेश्चन आते हैं, कभी कभी उसका यूनिट भी पूछ लेते हैं। उसके बाद लिंक विद द टर्न्स देखे 55 टर्न्स देखे, आप हिंदी में भी पढ़ सकते हैं, देखेंगे 50 में भी मोड़ देखे 55 तो हिंदी में, तो ये हो गया टर्न्स यानी कि एन इक्वल्स टू कितना हो गया 55, इसका कोई यूनिट नहीं होता है। और आगे में हमें बोला है कि इसका वोल्टेज निकालना है इंड्यूस वाला यानी ई का वैल्यू निकालना है, भले ही यहाँ पे सेकेंडरी निकालना है यानी ई टू निकालना है, बट हमने बोला कि दिमाग में रखने की जरूरत है, सिर्फ ई आप दिमाग में रखिए, ठीक है। तो अभी आप फार्मूले में देखेंगे तो देखो एफ भी देखे हमें, एन भी देखे और फाइव भी देखे, तो कुछ नहीं करना, सिर्फ इसका वैल्यू पुट कर देना है और आंसर निकालना है, कितना आसान है। बस यहाँ पे अभी एक बात आ जाती है कि पहले एक वैल्यू पुट कर देते, देखिए उसके बाद बता देते, देखो क्या है E इक्वल्स टू ई का वैल्यू निकालना है, फार्मूला है 4.44 मल्टीप्लाइड बाय, अभी एफ मतलब क्या होता है, फ्रीक्वेंसी होता है, तो फ्रीक्वेंसी कितना देखे 50 हर्ट्ज देखे, तो यहाँ पे लिख देंगे हम 50 और से मल्टीप्लाइड बाय एन मतलब क्या होता है, नंबर ऑफ टर्न्स कितने हैं 55 है, तो यहाँ पे लिख देंगे हम 55, ठीक है। उसके बाद और से मल्टीप्लाइड बाय, अभी देखिए फ्लक्स, फ्लक्स कितना देखे 0.02 देखे 0.02, तो अभी ये लिख दिया। अभी क्या कर सकते हैं देखिए, अगर हम ये क्वेश्चन है ना 10 जन को दे देंगे ना, 10 जन 10 तरीके से सॉल्व करेंगे, बट सबका आंसर क्या रहेगा, सेम रहेगा, क्योंकि तो मैथमेटिक्स है। और आपको ये सब करने के लिए बेसिक ऑपरेशन आने को ना, बेसिक ऑपरेशन यानी कि कौन सा, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, इसके बेसिक रूल पता होना, बेसिक बेसिक पता होना। आप अगर कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं तो ये सब आपका क्लियर है, ऐसा हम समझ के चलते हैं, ठीक है। तो देखिए अभी आप इसके अपने हिसाब से इसका क्या कर सकते हो, कैलकुलेशन कर सकते हो, आपको जैसे आसान लगता है वैसे। जरूरी नहीं है अभी हम जो बताने वाले हैं ना, जरूरी नहीं है कि उसी स्टेप से आप वही स्टेप आपको फॉलो करना है, वो जरूरी नहीं है, बट इतना जरूरी है जो हमने बताया, मतलब यहाँ तक कॉमन रहेगा सबका, इसका कि इसमें किसी का भी बदलाव नहीं, बट इसके बाद जो भी स्टेप रहेंगी हर किसी के वो स्टेप क्या रहेंगी, अलग अलग रहेंगी। क्यों, तो लिखने का सॉल्व करने का सबका क्या होता है, तरीका अलग अलग होता है। तो देखिए अभी हम अपने तरीके से करते हैं, आप अपने तरीके से कर सकते हो। तो देखिए आप वीडियो पॉज करके अपने तरीके से सॉल्व करके देखिए, तब तक हम भी सॉल्व कर देते हो। तो देखिए अब हमारा तरीका ये रहेगा तो कि यहाँ पे जैसे 50 है तो इसका आप 50 काट देंगे तो ये एक पॉइंट क्या कर सकते हैं हम आगे लेके जा सकते हैं, यानी कि नेक्स्ट स्टेप क्या हो सकती है 4.44 मल्टीप्लाइड बाय 5 मल्टीप्लाइड बाय 55 और मल्टीप्लाइड बाय क्या होगा 0.2 हो जाएगा। अभी क्यों, तो इसका एक पॉइंट क्या हो गया इधर चला गया, क्यों तो यहाँ का एक काट दिया, यानी कि सीधा सीधा 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.02 का क्या हो जाएगा 0.2 हो जाएगा ओनली। ये आ, मतलब वो पॉइंट कम करने की कोशिश कर रहे हैं। तो अभी जो सॉलिड वैल्यू है इनका अलग से मल्टीप्लीकेशन करते हैं और इनका क्या कर देंगे हम अलग से मल्टीप्लीकेशन कर दें ताकि सॉल्व करने के लिए हमें आसान हो। तो देखिए अलग से कर देते हैं आपको समझाने के लिए 44 और मल्टीप्लाइड बाय 0.2 है तो अभी 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, देखो कितना होगा ये 2 इंटू फोर कितना होता है 8 होता है। सभी जगह क्या आ जाएगा 8 8 8 आ जाएगा और यहाँ पे और आगे थोड़ा सा जीरो जीरो लगा देते हैं, ठीक है। ये ये वर्टिकल लाइन है सेपरेशन के लिए जीरो लगा दिए, क्यों तो जीरो से मल्टीप्लाई करें तो सब कुछ जीरो आता, तो इसलिए जीरो जानबूझ के लगाए क्यों। तो देखिए अभी यहाँ पे पॉइंट देना है, कितने डिजिट के बाद पॉइंट देना है, देखिए ये एक और ये दो, दो पॉइंट ये हो गया और यहाँ पे एक पॉइंट के बाद डिजिट है, यानी कि यहाँ से जाएंगे तो देखो एक दो तीन, यानी कि हम बोल सकते हैं इनका मल्टीप्लीकेशन है 0.888, तो हमें इतना ध्यान में रखने की जरूरत नहीं है, 0.8 या तो 0.88 भी ध्यान में रखा तो चलेगा। तो ये दोनों का मल्टीप्लीकेशन ये हो गया। अब ये दोनों का मल्टीप्लीकेशन अलग अलग से करते हैं, आप अपनी तरीके से कर सकते हो। तो देखो फाइव इंटू फिफ्टी फाइव कितना होता है, 55 इंटू हम क्या कर देते हैं 5 कर देते हैं। 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 5 इंटू फाइव कितना होता है 25, 25 का 5 बचा 2 हमारे पास, और 5 into five twenty five plus two कितना होता है 27, तो ये हो गया 27, यानी कि कितना हो गया 275, ये इनका मल्टीप्लीकेशन हो गया। अभी क्या करना है, ये दोनों का मल्टीप्लीकेशन करना है, ये दोनों का क्या करना है मल्टीप्लीकेशन, जो भी रहेगा हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये पूरी वैल्यू लेने की जरूरत नहीं, देखो 275 मल्टीप्लाइड बाय क्या कर देना है 0.88 भी कर सकते हैं या तो 0.89 से भी कर सकते हैं। अभी आप एक बात ध्यान में रखना है, जब भी आप कॉम्पिटिटिव की तैयारी करते हो आपको पता है कि जब भी मैथमेटिक्स सॉल्व करते हो तो यहाँ पे जरूरी नहीं होता है कि आपको बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट आंसर आया तो पॉइंट टू पॉइंट आंसर निकालने की यहाँ पे जरूरत नहीं है। एज एन एवरेज हम आंसर निकालते ताकि वो आंसर के ऑप्शन के आसपास आ जाए, तो वहीं तक रोकना ही नहीं तो आप एकदम पॉइंट टू पॉइंट निकालते बैठेंगे तो एग्जाम में एक ही क्वेश्चन सॉल्व करते बैठेंगे पूरे डेढ़ दो घंटा जितना भी समय है, तो उतना टेंशन नहीं लेना होता है। आपको क्या करना था, उसके वो फिगर के आसपास फिगर लाने की कोशिश करना होता है, जो भी ऑप्शन में गिवन होगा तो हम भी वैसी कोशिश करेंगे। अभी देखिए 8 से मल्टीप्लाई करेंगे, अभी तीसरा वाला एट हमने जानबूझ पे जानबूझ के नहीं लिया है, तो देखो 8 से मल्टीप्लाई करेंगे, 8 इंटू फाइव कितना होता है 40 होता है, तो 40 में से आप जीरो लिख देंगे और ये क्या होगा 4 बच जाएगा। उसके बाद 8 इंटू सेवन फिफ्टी सिक्स होता है, कितना होता है 56 प्लस 4 कितना हो गया 60, तो और से इसका जीरो लिख देंगे और वापस 6 बच जाएगा। उसके बाद 8 इंटू टू कितना होता है 16 होता है, 16 प्लस सिक्स कितना होता है, ये हो गया ट्वेंटी टू हो गया, बराबर ना, छः छः बारह, तो ट्वेंटी टू, तो यहाँ पे लिख देंगे ट्वेंटी टू। उसके बाद अभी और से एट से मल्टीप्लाई करना है तो यहाँ पे एक वैल्यू छोड़ देते हैं, अगर आपको पता है आप मल्टीप्लिकेशन आपके हिसाब से करिए, ये हमारा तरीका है, आप अपने तरीके से भी कर सकते हो अगर ये आपको अलग लगता है तो, ठीक है। तो देखिए और किसी को अगर ये पढ़ना है कि वो जो बेसिक कैलकुलेशन पढ़ना होगा तो आपको ओपन माइंड गुरुजी चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में जाएंगे ना, तो वहाँ पे वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का ये अर्थमेटिक वाला चैप्टर अच्छे से हमने समझा है, एकदम अच्छे से एक्सप्लेन किया है, तो वो आप जाके देखेंगे ना तो आपका बेसिक बेसिक वहाँ पे क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आता है तो कोई सवाल ही नहीं उठता। चलिए और से अभी दूसरे एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम क्या हो जाएगा, एट इंटू फाइव फोर्टी का यहाँ पे जीरो चार बच जाएगा, और से एट इंटू सेवन कितना होता है फिफ्टी सिक्स होता है, fifty six six plus four sixty हो जाएगा, ये हो गया जीरो, बचा हमारे पास छः, उसके बाद छः और क्या करेंगे एट इंटू टू कितना होता है सोलह होता है, सोलह और छः कितना होता है बाईस होता है, यानी कि और से तो एट एट से मल्टीप्लाई किए ना तो कितना आ जाएगा देखो जीरो जीरो टू और यहाँ पे आएगा फोर और यहाँ पे आएगा टू। अब यहाँ पे देखेंगे तो दो डिजिट के बाद क्या था पॉइंट था, तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे दो डिजिट के बाद पॉइंट देंगे, यानी कि हम बोल सकते हैं अभी कि हमारा आंसर क्या हो सकता है, हमारा आंसर हो सकता है, यहाँ पे लिख देंगे आंसर हो सकता है हमारा टू फोर टू के आसपास क्या रहेगा हमारा आंसर रहेगा, आसपास क्या रहेगा हमारा आंसर रहेगा। तो अभी देखना है टू फोर्टी टू के आसपास हमारा आंसर कहाँ पे है, तो देखो ये 50 है, ये ज़्यादा हो गया, 242 के आसपास बोले तो ये क्या हो गया ज़्यादा हो गया, बट और दूसरा वाला ऑप्शन देखेंगे तो ये उसके आसपास है, यानी कि हम बोल सकते हैं कि इसका बी वाला आंसर क्या है बिल्कुल सही। अगर परफेक्टली आपको आंसर निकालना है तो आपको तीनों भी एट लेके सॉल्व करना पड़ेगा, बट हमने पहले ही बोला कि यहाँ पे थेरोटिकल नहीं चेक किया जाता है, सिर्फ हमें टिक करना होता है, तो सिर्फ हमें उसके आसपास का आंसर निकालना होता है। देखो पहला क्वेश्चन था तो उसको थोड़ा सा समय लगा, पर जैसे अभी आगे बढ़ते जाएंगे ना हमें ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन था जिसका आंसर था ये बी कितना था टू टू फोर्टी फोर वोल्ट क्या होगा जनरेट होगा, यानी कि जनरेट नहीं कहेंगे ईएमएफ इंड्यूस होगा, जो भी सेकेंडरी है प्राइमरी है जहीं पे जहां पे भी है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है। उसके बाद ये जो सॉल्व किया है इसका पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में हमने, हमने उसका लिंक दे दिया है आपको, या और पीडीएफ आपको इसकी प्रोवाइड कर दी है, ठीक है। देखिए उसके बाद ए मैग्नेटिक, उसके बाद का नेक्स्ट क्वेश्चन है ए मैग्नेटिक फ्लक्स, अभी इतना वेबर है मैग्नेटिक फ्लक्स, ठीक है। अभी देखो वही फार्मूले के ऊपर क्वेश्चन है पर थोड़ा सा उससे डिफिकल्ट है, ठीक है। Act through the coil, coil देके नंबर ऑफ टर्न्स देके 1500, रिवर्स, अभी देखो रिवर्स इन 0.5 सेकंड, जो फ्लक्स है रिवर्स होने के लिए 0.5 सेकंड लग रहा है, तो ये थोड़ा सा समझना, इसके लिए आपको थोड़ी सी थ्योरी भी बताओ ना, वो भी हम क्लियर करा देते हैं। देखिए उसके बाद what will be the average value of induce EMF, अभी यहाँ पे पूछा है कि इंड्यूस ईएमएफ का एवरेज वैल्यू क्या रहेगा, जो भी, तो इंड्यूस ईएमएफ मतलब हमें क्या करना है, ई का ई का वैल्यू निकालना है। हिंदी में भी पढ़ लेते हैं, 600 माइक्रोवेबर का एक चुंबकीय अभिवाहक है जिसमें 1500 मतलब 1500 वर्तन है, यानी कि वो वाउंड करके नंबर ऑफ टर्न्स है।
वाली कुंडली के माध्यम से कार्य करता है और 0.5 सेकंड में उत्क्रमित, ये सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है उत्क्रमित, यानी कि क्या, जाके वापस आना। उत्क्रमित यानी क्या होता है, जाके वापस आना, जिसको हम रिवर्स कहते हैं हिंदी में होता है। तो यहाँ पे पूछा है कि विद्युत वाहक बल यानी कि ईएमएफ निकालना है, औसत जितना भी आता है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम गिवन डाटा निकाल देंगे। तो गिवन डाटा में देखेंगे तो इसको और एक बार हम मिटा देते हैं और एक बार हम लिख देते हैं, ठीक है। हमें निकालना क्या है, ई का वैल्यू निकालना है, E equals to question mark. एक एक करके देखिए, हमें फ्लक्स देखे 600 वेबर, यानी कि हम लिख देंगे यहाँ पे फाई का वैल्यू कितना है 600, आ, क्या है वेबर है क्या, नहीं माइक्रो वेबर है। माइक्रो मतलब क्या होता है, ten to power minus six weber होता है। अभी ये सब आपको पता होना कि मिली मतलब क्या होता है, माइक्रो मतलब क्या होता है, नैनो मतलब क्या होता है, पीको मतलब क्या होता है, ये सब आपको पता होना, क्यों तो आप इलेक्ट्रिकल के कोर्स स्टूडेंट होकर के, ठीक है। आगे में उसके बाद through the coil number of turns देखे 1500, 1500 टर्न्स देखे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एन इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, 1500 हो जाएगा, 1500 इसका कोई यूनिट नहीं होता है। उसके बाद reverse in 0.5 second, second देखिए इसका मतलब है टाइम देखे, क्या देखे, टाइम देखे। तो यहाँ पे देखेंगे टाइम कितना देखे, 0.5 सेकंड देखे। अभी यहाँ पे समझने की एक बात है, पहले समझ, समझ लो, हम समझा देते हैं, आगे का क्वेश्चन बाद में पढ़ेंगे। क्वेश्चन का ये कहना है कि जो भी हमारा फ्लक्स निकल रहा है उसको जाके, मतलब यहाँ जाके ये वापस आने के लिए कितना लग रहा है, 0.5 सेकंड लग रहा है। कितना लग रहा है, 0.5। बट क्या साइकिल हमारी फ्रीक्वेंसी की इतनी होती है क्या, ये तो हाफ साइकिल हो गई, और हमारे पास हाफ साइकिल यानी कि यहाँ से जाके और वापस जाके और वापस आएगा, यानी कि इधर 0.5 सेकंड लग रहा है तो इधर भी कितना लगेंगे, 0.5 सेकंड लगेगा। यानी कि कुल मिला के वो वेव फॉर्म क्लियर करने के जो साइकिल का टाइमिंग है उसको कितना समय लगने वाला है, एक सेकंड लगने वाला है। क्यों, तो आधा कंप्लीट करने के लिए जाके आने के लिए आधा में आधा सेकंड लगेगा। उसके बाद और से जो निगेटिव वाली साइकिल रहेंगे उसमें भी वापस जाके वापस आने के लिए उसको आधा सेकंड लगेगा। यानी कि इसके बाद इसके अभी देखो वो ये कि ये क्यों हो रहा है, यहाँ पे डायरेक्टली बोला है, यहाँ पे देखेंगे आप तो यहाँ पे डायरेक्टली बोला है कि रिवर्स इन 0.5 सेकंड, सबसे अहम है। अगर ये रिवर्स अगर आपके ध्यान में नहीं आना, आपका 100% क्वेश्चन गलत हो गया, ऐसा समझ के चलिए, ठीक है। और यहाँ पे भी देखेंगे उत्क्रमित बोला है, यानी कि उत्क्रमित यानी कि जाके वही रिवर्स होने के लिए उसको 0.5, लेकिन वो पूरा अभी एक ही एक ही साइकिल के लिए, हाफ साइकिल के लिए नहीं रहेगा ना, पूरे साइकिल के लिए रहेगा, इसलिए सेकंड को क्या कर देना है, दो से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्यों, तो दो है, एक हाफ साइकिल का सिर्फ बताया और दूसरी हाफ साइकिल बाकी हमारी निगेटिव है या तो पॉजिटिव जो भी है। इसके कारण अभी 0.5 को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर कितना आता है, वन सेकंड आता है। कितना आता है आंसर, वन सेकंड। तो ये हो गया टाइमिंग। अभी उसके बाद और आगे देखेंगे तो कुछ नहीं, यहाँ पे कुछ नहीं देखे, सिर्फ ईएमएफ इंड्यूस निकालने को लगा, यानी कि E equals to E equals to क्या कर दिया हमें, क्वेश्चन मार्क लगा दिए, यानी कि अभी इसका वैल्यू हमें फाइंड करना है। तो देखिए अभी आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें से हमें ई निकालना है, तो एन भी देखे और फाइव भी देखे, बट हमारे पास फ्रीक्वेंसी नहीं देखे, बट फ्रीक्वेंसी की जगह पे इस टाइम पे हमें टाइम देखे, मतलब समय देखे, तो समय देखे तभी भी आप क्या निकाल सकते हो, फ्रीक्वेंसी निकाल सकते हो। कैसे निकालेंगे देखिए, फ्रीक्वेंसी का फार्मूला होता है one by F, sorry F equals to one by T होता है। टी यानी कि टाइम पीरियड, जो अभी यहाँ पे टी का वैल्यू देखे कितना है, टी का वैल्यू वन है, यानी कि वन बाय वन कहेंगे, यानी कि हम बोल सकते हैं कि इसका फ्रीक्वेंसी कितना आता है, वन हर्ट्ज आता है, यानी कि इसका भी फ्रीक्वेंसी का भी वैल्यू हमें मिल गया। ध्यान में रखना इसमें फ्रीक्वेंसी देखे नहीं था, बट हमने टाइम पीरियड से क्या कर दिया, फ्रीक्वेंसी निकाल दिया, और टू से इसलिए मल्टीप्लाई किए, क्यों, तो आधा आधा ही था, मतलब जाके रिवर्स आ रहा था और दूसरी आधी साइकिल बाकी है, इसलिए अगर कभी कभी डायरेक्ट बोल दिया कि उसको जीरो पॉइंट फाइव सेकंड लिखा लग रहा है तो फिर कोई दिक्कत नहीं था। और रिवर्स वाला अगर नहीं होता ना शब्द, मतलब वर्ड नहीं होता, उत्क्रमित वाला वर्ड नहीं होता, तो फिर डायरेक्ट डायरेक्ट हमारा टी का वैल्यू क्या रहता था, जीरो पॉइंट फाइव रहता था। बट यहाँ पे क्या हुआ, वो थोड़ा सा ट्विस्ट कहेंगे या तो कॉम्प्लिकेशन कहेंगे, ताकि आ, मतलब आसानी से किसी के ध्यान में आना आए और क्वेश्चन का आंसर गलत हो जाए करके, ठीक है। अभी कुछ नहीं करना है, अभी इसमें पुट कर देना है, तो पुट करेंगे तो देखिए फार्मूला आपके पास है फोर पॉइंट फोर फोर अपने पास है, मल्टीप्लाइड बाय एफ का वैल्यू तो अभी पता चल गया हमें वन है, और से मल्टीप्लाइड बाय फ्लक्स का सॉरी नंबर ऑफ टर्न्स कितने हमारे पास पंद्रह सौ है, तो ये हो गया पंद्रह सौ, और से मल्टीप्लाइड बाय हमारे पास फ्लक्स का वैल्यू है कितना है वैल्यू सिक्स हंड्रेड इंटू माइक्रो था, तो टेन टू पावर क्या हो गया, माइनस सिक्स हो गया। तो अभी आगे देखेंगे, अभी इसका कैलकुलेशन आप अपनी तरीके से भी कर सकते हो। तो अभी क्या करते हैं, तो देखिए ये अभी हम टेक्निक बता देते, देखो ये अगर ऐसे थाउजेंड थाउजेंड लिखा है, अभी समझो यहाँ पे फोर है, हम शॉर्टकट में बता रहे फट से, तो इसका मतलब होता है कि ये टेन टू द पावर कितना हो गया, फोर हो गया, कि तो फोर जीरो है। वही अगर यहाँ पे पॉइंट के पहले अगर माइनस में, इसका मतलब वो zero point zero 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 zero, मतलब कितने पॉइंट के पहले कितने जीरो के पहले पॉइंट देखे, यानी कि उसका पावर क्या रहेगा, निगेटिव में रहता है, काय में रहता है, निगेटिव में। तो अभी इसका काटने का देखो इतना बड़ा मल्टीप्लीकेशन करना पॉसिबल नहीं होगा अगर ये ten to power minus six यहाँ पे लिखा है तो, बट हम टेक्निक बता दें शॉर्टकट लिख, क्या करेंगे हम यहाँ पे लिख देते, ठीक है। उसके बाद वाली स्टेप ये फोर पॉइंट फोर फोर अपनी जगह पे रख दे, रख देते हैं इक्वल्स टू। अभी देखिए यहाँ पे कितने हैं, यहाँ पे एक जीरो, दूसरा जीरो, तीसरा जीरो और चौथा जीरो। अगर चार जीरो काट देंगे ना तो ये सिक्स में से क्या करना है, चार निकाल देना है, यानी कि चार ऐड कर देना है वहां पे, तो अपने आप कितना बच जाएगा, माइनस टू बच जाएगा, यानी कि हम लिख सकते हैं ten to the power minus two लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, ten to the power minus two लिख सकते हैं। और क्या क्या बचा है हमारे पास, अभी बचा है यहाँ पे मल्टीप्लाइड बाय पंद्रह और मल्टीप्लाइड बाय छः, इतना बचा है। तो इस तरह से आपको क्या करना होता है, कैलकुलेशन करना होता है। तो अभी और से सॉल्व करने की हम कोशिश करेंगे। देखिए कितना चार जीरो काटे ना, तो ये माइक्रो में था ना, एक बार और चेक कर लेते हैं, माइक्रो में यानी कि ten to power minus six में था। तो देखिए अभी क्या हो जाएगा, अभी आ, क्या क्या बचा है, पंद्रह बचा है और छः बचा है। तो अभी ये दोनों का पहले मल्टीप्लीकेशन कर देते, कितना होता है पंद्रह छः कितना होता है नब्बे होता है। तो नब्बे में से और से इसका जीरो काट देंगे ना, तो यहाँ पे कितना बचेगा, सिर्फ माइनस वन बचेगा। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा फोर पॉइंट फोर फोर और multiplied by ten to power minus one रहेगा, और यहाँ पे क्या रहेगा इंटू नाइन रहेगा। क्यों, तो ये दोनों का मल्टीप्लीकेशन कितना है, नौ था करके, तो हमने नब्बे आया, पंद्रह इंटू छः कितना होता है नब्बे होता है। नब्बे का भी हमने जीरो काट के ये पावर था ना माइनस वाला उसको कम कर दिए तो माइनस वन हो गया। अभी कितना हो गया माइनस वन। तो अभी ये भी माइनस वन अगर ये हटाना है, क्यों, तो पावर लेके हम सॉल्व नहीं कर सकते ना, ये अगर हटाना है तो क्या करेंगे, ये वाला पॉइंट क्या होता है आगे बढ़ जाता है, यानी कि लेफ्ट से लेकर हमारे राइट की तरफ चला जाता है। तो आप अपनी तरीके से भी कर सकते हैं। पहले हम 9 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा, तो देखिए हम 9 से मल्टीप्लाई कर देंगे इस वाले बॉक्स में 4.44 और मल्टीप्लाइड बाय कितना है 9 है। पहले 9 से मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद वो माइनस वन से हटा देंगे। तो देखिए नहीं भी हटाएंगे तो आप समझ जाएंगे कि कितना आंसर आ रहा है आसपास, आप आसानी से कैलकुलेशन कर सकते हो। तो देखो नौ चौ छत्तीस, थर्टी सिक्स का यहाँ पे लिखेंगे सिक्स, बचा हमारे पास थ्री, और से छत्तीस थर्टी सिक्स और थर्टी सिक्स प्लस थ्री कितना होता है, आ, ये हो गया नाइन और ये हो गया थ्री, थर्टी नाइन। तो यहाँ पे और से नाइन लिखेंगे और थ्री बचेगा, और नौ चौ कितना हो गया छत्तीस हो गया, आ, कितना छत्तीस हो गया, थर्टी सिक्स हो गया। तो और से थर्टी सिक्स आया यहाँ पे, तो और से कितना हो जाएगा थर्टी नाइन हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख देंगे थर्टी नाइन, यानी कि हमारा आंसर अगर देखते हो ना थ्री नाइन नाइन सिक्स आया है, कितना आया थ्री नाइन नाइन सिक्स आया है। लेकिन हमें पता है कि ये टेन टू पावर क्या है माइनस वन है, तो इसका मतलब क्या कर सकते हैं, इसका एक पॉइंट काट सकते हैं, इसका क्या कर सकते हैं एक पॉइंट काट सकते हैं, यानी नियरली इक्वल्स टू हम क्या लिख सकते हैं थ्री नाइन नाइन पॉइंट सिक्स लिख सकते हैं, यानी कि लगभग हमारा आंसर चार सौ के आसपास आने को ना, कितना आने को ना चार सौ के आसपास। तो अभी देखेंगे चार सौ के आसपास नहीं रहेगा, ये कलर चेंज करके हमने क्या कर दिया पॉइंट में थोड़ा सा ये हो गया। देखो यहाँ पे दो पॉइंट के बाद यहाँ पे पॉइंट था, दो डिजिट के बाद, तो यहाँ पे भी क्या करना पड़ेगा दो डिजिट के बाद पॉइंट देना पड़ेगा, यानी कि हमारा वैल्यू क्या हो जाएगा, वैल्यू हो जाएगा, इसको हम डिलीट कर देते हैं, वैल्यू हो जाएगा हमारा कितना थर्टी नाइन पॉइंट नाइन सिक्स हो जाएगा। कितना हो जाएगा थर्टी नाइन पॉइंट नाइन सिक्स हो जाएगा। क्यों, तो ये दो डिजिट के बाद पॉइंट देना था ना, वो छूट गया था अपना। अभी देखेंगे यहाँ पे कितना है ten to power, ten to power minus one है, यानी कि इसका क्या करना पड़ेगा और एक पॉइंट कम करना पड़ेगा, तो एक और पॉइंट कम करेंगे तो क्या हो जाएगा अभी इसके बाद ten to power minus one, इसका पावर माइनस वन बाकी था ना, तो थ्री पॉइंट नाइन नाइन सिक्स हो जाएगा। तो लगभग हमारा आंसर थ्री पॉइंट नाइन नाइन या तो लगभग फोर के आसपास आने को ना, तो यहाँ पे देखेंगे तो फोर तो नहीं है बट थ्री पॉइंट नाइन नाइन यानी कि थ्री पॉइंट नाइन है, यानी कि हम बोल सकते हैं यहाँ पे कि हमारा आंसर कितना आने को ना, ए परफेक्ट आने को ना थ्री पॉइंट नाइन। तो यहाँ पे बराबर थ्री पॉइंट नाइन परफेक्ट आ गया। कभी कभी परफेक्ट आता है और कभी नहीं आता है, तो आसपास भी आ गया तो हमें समझ लेना है कि यहाँ पे हमारा आ गया करके, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन इधर बढ़ेंगे और थोड़ा सा यहाँ पे नेक्स्ट है अलग क्वेश्चन है। देखिए ये ट्रांसफार्मर हैज टू हंड्रेड टर्न्स है, कितने टर्न्स है टू हंड्रेड टर्न्स है in primary, number of turns two hundred है, एन का वैल्यू है। वाइंडिंग में इफ द वोल्टेज देखे कि उसको वोल्टेज अभी सप्लाई दिए, देखो अभी तक क्या किया है कि हमने जो इंड्यूस वोल्टेज है वो निकाला, बट अभी क्या किया हमने सप्लाई जो कर रहे हैं ना उसका वैल्यू देखे, तो आपको ये सप्लाई दे रहे हैं तभी भी उसको ई का वैल्यू कंसिडर कर लेना है, क्या का वैल्यू कंसिडर कर लेना है, ई का वैल्यू। तो क्या हो जाएगा आगे देखिए, supply across the winding and the maximum flux is कितना है फाइव मिली वेबर है। अभी एम लिखा है मतलब मिली है, यानी कि ten to power minus three है। What will the frequency of the supplied voltage, हमें क्या निकालना है अभी फ्रीक्वेंसी निकालना है। हिंदी में भी पढ़ लेते देखिए, एक परिणामित है जिसका वर्तन कितना यानी कि टर्न्स कितने दो सौ टर्न्स है, प्राथमिक वाइंडिंग यानी कि प्राइमरी वाइंडिंग है। यदि वाइंडिंग में दो सौ चालीस वोल्ट का हम सप्लाई देते हैं, वोल्टेज का दिया जाता है, तो अधिकतम अभिभव यानी कि फ्लक्स देखे फाइव मिली वेबर देखे, कितना देखे फाइव मिली वेबर देखे, यानी कि टेन टू पावर माइनस थ्री होगा आ, है, तो वोल्टेज की आवृत्ति निकाले, यानी कि क्या निकालना हमें, frequency equals to question mark. इस बार फ्रीक्वेंसी निकालना है और से थोड़ा सा क्वेश्चन क्या हो गया, चेंज हो गया, वैल्यू सेम टू सेम रहेंगे। तो देखिए जो भी है पहले गिवन डाटा निकाल देते हैं, हम इसको काट के ना और से हम आपको गिवन डाटा निकालना बता देते थे, यानी कि इसके बाद आपको गिवन डाटा निकालना बिल्कुल आसान हो जाएगा। इतना सब पहले ये क्वेश्चन पढ़ के देख लेना हमें कि निकालना क्या है। एक बार आपको ये समझ गया है निकालना क्या है, तो फिर आप क्या कर सकते हैं, आसानी से वैल्यू इक्वेट कर सकते हैं, यानी कि उसके से उसमें से गिवन डाटा निकाल सकते हो। हमें पता चल गया क्या निकालना है, हमें फ्रीक्वेंसी निकालना है, frequency equals to question mark. तो देखेंगे नंबर ऑफ टर्न्स कितना देखिए 200, यानी कि एन का वैल्यू कितना हो गया, एन का वैल्यू हो गया हमारे पास एन इक्वल्स टू कितना हो गया 200 हो गया, ठीक है, ये हो गया 200, कॉमा दे देते हैं, आप बाजू बाजू में लिखते हैं। उसके बाद प्राइमरी वाइंडिंग है, वोल्टेज है 240 वोल्ट, यानी कि हम लिख सकते हैं वोल्टेज कितना है 240 वोल्ट। अभी इसको वोल्टेज लिखने के वजह हम क्या लिख देंगे, ई लिख देंगे, वही हमारा ईएमएफ इंड्यूस ऐसे समझ के चलिए जो हम सप्लाई दे रहे हैं, तो ये हो गया 240। उसके बाद supply across the winding maximum flux का वैल्यू देखें 5 मिली वेबर, तो इसका मतलब क्या होता है कि 5 equals to sorry flux equals to 5 milli मतलब कितना था ten to power minus three, और ये हो गया हमारा वेबर, ठीक है। अभी निकालना क्या है, फ्रीक्वेंसी निकालना है, यानी कि F equals to question mark. तो अभी क्या करेंगे, सबसे पहले वैल्यू पुट कर देंगे जो भी गिवन है। देखिए ई का वैल्यू कितना है, ई का वैल्यू हमारे पास दो सौ चालीस, तो ये हो गया हमारा 240 इक्वल्स टू 4.44 आपके पास जैसी की वैसे है मल्टीप्लाइड बाय, उसके बाद फ्रीक्वेंसी का वैल्यू कितना है नहीं पता नहीं, हमें निकालना है, तो यफ हम यहाँ पे लिख देते हैं, अलग कलर से लिख देते हैं लगे तो आपको समझने के लिए एक बार, ताकि आपको आखिरी तक ध्यान में रहे कि ये काय का वैल्यू निकालना है हमें, यफ का वैल्यू निकालना है करके, ठीक है। उसके बाद और मल्टीप्लाइड बाय एन का वैल्यू कितना है, एन का वैल्यू देखिए हमें 200, तो ये हो गया हमारा 200, और से multiplied by five into ten to power कितना है माइनस थ्री है, काय का है फ्लक्स का वैल्यू है, तो ये लिख देंगे five into ten to power minus three, ये हो गया फ्लक्स का वैल्यू। तो अभी क्या करना है हमें, अभी फ्रीक्वेंसी निकालना है, तो उसको यहीं पे रखेंगे, बाकी का डाटा उधर लेके जाएंगे। तो आपको पता है ये जितनी भी टर्म है बची वाली वो पूरी मल्टीप्लाई में उधर जाने के बाद क्या होती है, डिवाइड होती है। तो क्या हो जाएगा, तो देखिए 240 के पूरे के पूरे डिवाइड में चले जाएंगे, यानी कि क्या हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे हो जाएगा four point four four multiplied by ये हो गया 200, यानी कि इधर का 200 multiplied by 5 multiplied by ten to power minus three हो गया, ठीक है। टेन टू पावर क्या हो गया माइनस थ्री, और इक्वल्स टू क्या बचा है फ्रीक्वेंसी। सिर्फ अभी क्या करना है, इसको सॉल्व करना है, आप अपने तरीके से भी कर सकते हैं, हम अभी अपने तरीके से बता दीजिए। ये twenty ten to power minus three है, ये डिनोमिनेटर में यानी कि नीचे है, उसको अगर अंश में लेके जाते ऊपर में लेके जाते तो ये पावर क्या हो जाएगा माइनस का प्लस हो जाएगा, यानी कि उसको अगर ऊपर लिख देंगे तो क्या लिख सकते हैं हम, देखिए ऊपर में लेके गए तो two forty multiplied by ten to power three हो जाएगा, ये तरीका है कि सॉल्व करके, मतलब कम डिफिकल्टी करके कैसा सॉल्व किया जाए, आप अपने तरीके से भी कर सकते हो। हमारा काम क्या है, सिर्फ इस वाली स्टेप तक बताना, ये स्टेप बताना हमारे लिए आईएमपी है कि कैसे इक्वेट होगा, और बाकी का कैलकुलेशन आप अपने तरीके से भी कर सकते हो, बट हम अपने तरीके से बताने की हम कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। अभी देखिए 4.44 अपनी जगह पे, मल्टीप्लाइड बाय 200 भी अपनी जगह पे, मल्टीप्लाइड बाय ये 5 भी अपनी, अपनी जगह पे। अभी देखो टेन टू पावर थ्री का मतलब क्या होता है, अगर टेन टू पावर थ्री लिखा है इसका मतलब एक के ऊपर तीन जीरो होता है। कितना होता है, एक के ऊपर तीन जीरो। तो हम क्या करेंगे, इसकी जगह पे, इसकी जगह पे क्या करेंगे, लिख देंगे एक के ऊपर तीन जीरो। अभी देखो स्टेप नहीं बढ़ाएंगे हम, वहीं पे हम कैलकुलेट कर रहे हैं। तो देखिए अभी क्या होगा, ये दो जीरो काट देंगे तो यहाँ के भी क्या कर सकते हैं, दो जीरो काट सकते हैं। क्या कर सकते हैं, दो जीरो काट सकते हैं। तो देखिए आगे में क्या होगा, यहाँ पे क्या बचा है 240 और मल्टीप्लाइड बाय क्या है 10 है। बस यहाँ पे ये ध्यान में रखना है आपको कि ये जो हमने यहाँ पे लिया है इसको क्या कर दिया हमने, इसको इसकी जगह पे हमने 1000 लिख दिया था। क्यों, तो टेन टू पावर कितना है थ्री है करके, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है आपको, ठीक है। अभी देखिए नेक्स्ट स्टेप में 240 इंटू दस कितना हो जाएगा, 240, और 10 से मल्टीप्लाई करेंगे और एक जीरो बढ़ जाएगा, और डिवाइडेड बाय कितना हमारे पास फोर्टी फोर, four point four four और मल्टीप्लाइड बाय क्या है 5 है। तो यहाँ पे 4.44 और मल्टीप्लाइड बाय क्या कर देते हैं 5 कर देते हैं, और मल्टीप्लाइड बाय 5 नहीं, यहाँ पे क्या है 5 और 2 कितना होता है 10 होता है। ये कितना होता है, ये दोनों का मल्टीप्लीकेशन 10 होता है। तो यहाँ पे क्या कर देंगे, डायरेक्ट 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे। कैसे मल्टीप्लाई कर देंगे, 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा, तो देखिए 10 इंटू डायरेक्ट 10 का तो पड़ा आपको आता ही है, तो 10 इंटू चालीस के चार कितना होता है 40, 40 का 0 बचा 4, 10 इंटू और से 40, 40 प्लस चार, चार कितना होता है 44 का 4 बचा और 4, 10 इंटू चार और से 40, 40 प्लस 4 कितना होता है 44 होता है। और ये दो पॉइंट के बाद क्या है हमारा पॉइंट है, दो डिजिट कितने बात है दो, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा 44.40 हो जाएगा। यानी कि ये जो डिवीजन वाली टर्म है वो पूरा कितना आ गया 44.4 आ गया। तो डिवाइडेड बाय 44.4 लिख देंगे तो अभी इसका जो भी कैलकुलेशन रहेगा वो क्या रहेगा हमारा फ्रीक्वेंसी का वैल्यू रहेगा। किसका वैल्यू रहेगा, फ्रीक्वेंसी का। तो परफेक्टली निकालने की जरूरत नहीं है। 2400 का आपको डिवाइड करना है 44 से। कैसे डिवाइड करना है 44 से, तो आप अपने हिसाब से कैलकुलेशन करके देख सकते हो। तो हम अभी इसको आसानी से आसान करने की अगर कोशिश करेंगे ना तो ये वाला पॉइंट इधर किसका सकते हैं, एक पॉइंट कैंसिल भी कर सकते हैं, आपकी इच्छा है। तो हम क्या करेंगे अभी 44 से मल्टीप्लाई करने की कोशिश करेंगे। तो देखिए कितने बार हो सकता है, तो देखिए लगभग हम क्या करेंगे इसको 50 कंसीडर करके चलते हैं, या तो 44 से कितनी बार डिवीजन हो सकता है देखेंगे तो चार पाँच बार हो सकता है। पाँच बार अगर करेंगे तो कितना आता है देखेंगे, पाँच बार करके पाँच चौ बीस, बीस का जीरो आया बचा दो, पाँच चौ बीस, बीस और दो कितना होता है बाईस, यानी कि लगभग पाँच बार हो सकता है डिवीजन। पाँच बार अगर डिवीजन आया तो कितना आ सकता है आंसर, ये आ सकता है 220 आ सकता है। कितना आ सकता है 220। तो लगभग हमारा आंसर में कितना चाहिए, शुरुआत में फाइव चाहिए। कितना चाहिए शुरुआत में फाइव। तो देखेंगे फाइव वाले ऑप्शन कितना है, फाइव वाला ऑप्शन एक ही है, यानी कि 54 क्या आने को ना हमारा फ्रीक्वेंसी आने को ना 54 हमारा आंसर आने को ना। और इसको कैलकुलेशन करके देखेंगे तो ये यहाँ पे एक जीरो बचा है हमारे पास, तो ये वाला एक जीरो नीचे उतर जाएगा बाद में, जीरो में से जीरो गया, चार में से दो गया, तो यहाँ पे कितना बचेगा दो बचेगा, दो में से दो गया जीरो, और से यहाँ पे 200 है तो और से 44 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे लगभग कितनी बार, चार बार ही इसका डिवीजन होता है, जो भी आंसर आएगा। यानी कि हम बोल सकते हैं अभी फाइनली हमारा आंसर कितना है, एफ इक्वल्स टू 54 के आसपास आने वाला, ये हो गया हमारा आंसर। ये क्या हो गया हमारा आंसर। तो आपको इसको कैलकुलेट करके देखना है खुद ही। तो 54 के आसपास देखेंगे तो हमारा ए आंसर क्या था, बिल्कुल सही था। ठीक है, चलो उसके बाद नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है। देखिए हर क्वेश्चन है ना अलग अलग तरीके से चल रहा है। इस single phase 50 hertz core type transformer has a core whose area, अभी देखो यहाँ पे एरिया देखिए, एरिया देखिए यानी कि हमने बोला था कि वो दूसरा वाला फार्मूला लग सकता है। तो देखिए आपको क्या करना है, हम भले ही सॉल्व कर रहे हैं बट आपको भी सॉल्व करके देखना है, वो क्वेश्चन पढ़ के खुद कैलकुलेशन करके देखना है, क्योंकि तो आप जब तक खुद चला के नहीं देखेंगे तब तक आप सीख नहीं पाएंगे। तो इसलिए आपको, हम भले ही हम आपको यहाँ पे बता देंगे कि गाड़ी कैसे चलाना है, साइकिल कैसे चलाना है, बट उसके लिए आपको चला के देखना पड़ेगा तभी आप चला पाएंगे। ठीक है, इसलिए आपको प्रैक्टिस करना है। तो उसके बाद कोर का एरिया देखिए, क्रॉस सेक्शन एरिया देखिए 400, ध्यान में रखना है सिर्फ सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको पता होना basic. Maximum permissible flux density देखिए, फ्लक्स डेंसिटी यानी बी का वैल्यू देखिए वन वेबर पर मीटर स्क्वायर, ये मीटर में और ये सेंटीमीटर में, जब भी सेंटीमीटर मीटर अलग अलग रहेगा हमें उसको एक करना होता है। What will be the number of turns, यानी कि हमें क्या करना है, एन का वैल्यू निकालना है, नंबर ऑफ टर्न्स बोले यानी एन निकालना है। The primary winding of primary winding का रेशो देखिए, यानी कि ये प्राइमरी का वोल्टेज है और ये क्या हमारा सेकेंडरी का वोल्टेज है। तो यहाँ पे जो कुछ भी है वो पूरा का पूरा क्या है, प्राइमरी का है, क्या क्या है वैल्यू प्राइमरी का है। तो ये प्राइमरी का प्राइमरी का वाइंडिंग का रेशो देखे ना, उसमें से प्राइमरी वाइंडिंग कौन सी होंगी, ये होगी तीन हज़ार वाली हमारी प्राइमरी। हिंदी में भी पढ़ लेते हैं, क्या है हिंदी में, single phase transformer है, पचास फ्रीक्वेंसी है उसका, ट्रांसफार्मर एसी कोर है जिसका अनुप्रस्थ है का, काट कितना है, इसका क्षेत्रफल 400 सेंटीमीटर स्क्वायर है। अधिकतम उसका फ्लक्स कितना है, घनत्व है, यानी कि बी का वैल्यू देखिए वन वेबर है पर मीटर स्क्वायर। उसके बाद अनुपात देखिए आपको प्राइमरी वाइंडिंग का, यानी कि तीन हज़ार क्या होंगे ये प्राइमरी प्राइमरी वाइंडिंग का संख्या देखिए हमें, तो ये हो गया, ये वोल्टेज देखे ना हमें, वोल्टेज का वैल्यू तो हमें निकालना है कि संख्या कितनी है उसकी, मतलब नंबर ऑफ टर्न्स निकालना है। तो वही फार्मूला वही रहेगा, सिर्फ ये फार्मूले में भी ये फ्लक्स की जगह हमें क्या लिखना पड़ेगा, बी इंटू ए लिखना पड़ेगा फ्लक्स हटा के। क्यों, तो यहाँ पे फ्लक्स देखी ही नहीं है, तो गिवन डाटा निकाल देंगे। तो देखिए और एक बार हम गिवन डाटा निकाल देते हैं फटाफट। ये single phase है, 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी है, तो अभी क्या कर सकते हैं, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी का वैल्यू लिख देंगे हम 50 हर्ट्ज, कितना लिख देंगे 50 हर्ट्ज। उसके बाद कॉमा, उसके बाद क्या देखिए टाइप ऑफ ट्रांसफार्मर का एरिया देखिए कितना है, 400 सेंटीमीटर स्क्वायर है, कितना है 400 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो देखो यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है आपको, ए इक्वल्स टू 400 सेंटीमीटर स्क्वायर है, बट हमें काय में चाहिए, मीटर में चाहिए। तो मीटर में जब भी चाहिए होता है तो ये सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो उसका मीटर में अगर करना है, देखो सेंटीमीटर सेंटीमीटर टू अगर मीटर करना है तो क्या होता है, टेन टू द पावर टू हो जाता है, माइनस टू लिखना पड़ता है। बट स्क्वायर अगर होता है तो ये क्या हो जाता है, इसका भी स्क्वायर यानी कि टेन टू पावर क्या हो जाता है, माइनस फोर हो जाता है। क्या हो जाता है, माइनस फोर। तो इसी, ये बेसिक सी बात है, जैसे यूनिट कन्वर्शन होता है ना उसी तरह से। तो ये स्क्वायर है सेंटीमीटर का, हमें मीटर का करना है तो क्या हो जाएगा, 400 मल्टीप्लाइड बाय टेन टू पावर माइनस फोर मीटर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, स्क्वायर मीटर हो जाएगा। तो ये सेंटीमीटर का हमने क्या कर दिया, मीटर स्क्वायर कर दिया, ठीक है। तो इसका इसलिए क्या हो गया, माइनस फोर हो गया। सिर्फ सेंटीमीटर लिखना होता तो माइनस टू होता, अगर सिर्फ मीटर लिखना होता तो इसका एरिया आपको पता है हमेशा मीटर में लेते हैं हम। आगे में मैक्सिमम फ्लक्स डेंसिटी देखिए कितना देखिए, वन वेबर पर मीटर स्क्वायर देखिए, यानी कि बी का वैल्यू देखिए हमें वन वेबर पर मीटर स्क्वायर। तो यहाँ पे बराबर हमने मीटर स्क्वायर यहाँ पे कन्वर्शन कर लिया हमने। आगे में और क्या देखिए, और देखिए आपके पास what will be the number of turns, और टर्न्स निकालना है, वहां पे क्या कर दिया, प्राइमरी वाइंडिंग का हमें रेशो दे दिया है थ्री थाउजेंड अपॉन, मतलब ऐसे लिखा है थ्री थाउजेंड, ऐसे लिखा है थ्री थाउजेंड अपॉन दो सौ बीस वोल्ट ऐसे लिखा है। तो ये हो गया हमारा प्राइमरी, ठीक है। तो इसका मतलब ये गिवन में से देखेंगे तो हमें एन तो निकालना है, फ्लक्स बी ए भी हो गया, फ्रीक्वेंसी भी होगी, बचा अभी ई, तो यानी कि ई का वैल्यू हमें दे दिया है कितना है, कितना है थ्री थाउजेंड है। तो ये थ्री थाउजेंड वोल्ट है, कितना है थ्री थाउजेंड वोल्ट। कुछ नहीं, अभी वैल्यू पुट कर देना और कैलकुलेट करना है। तो अभी वैल्यू पुट करके अगर कैलकुलेट करते हैं तो देखिए हम फार्मूले में पहले पुट कर देते हैं, क्या होगा फार्मूले में पुट करेंगे तो ई का वैल्यू है three thousand equals to four point four four multiplied by frequency कितना है, फ्रीक्वेंसी देखेंगे तो पचास हर्ट्ज है, ये हो गया पचास हर्ट्ज मल्टीप्लाइड बाय, यहाँ पे जगह नहीं हो रही, नीचे लिखेंगे, ठीक है। ये हो गया ई का वैल्यू है थ्री थाउजेंड इक्वल्स टू ये हो गया four point four four multiplied by ये फ्रीक्वेंसी देखिए 50 हर्ट्ज और से मल्टीप्लाइड बाय एन का वैल्यू कितना है, एन का वैल्यू तो निकालना है तो ये लिख दिया एन मल्टीप्लाइड बाय, उसके बाद बी यानी कि फ्लक्स डेंसिटी देखे वो एक देखे, मल्टीप्लाइड बाय एरिया कितना देखे हमें 400 into ten to power minus four है। अभी क्या करना है, ये एन निकालना है ना, तो एन को यहीं पे रखेंगे, बाकी का डाटा दूसरे साइड लेके जाएंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए ये हो गया हमारा थ्री थाउजेंड और डिवाइडेड बाय ये पूरी की पूरी वैल्यू क्या हो जाएंगी, उधर जाने के बाद डिवाइड हो जाएंगे। तो देखिए क्या हो जाएगा four point four four multiplied by ये हो गया फिफ्टी और से मल्टीप्लाइड बाय ये वन लिखने की जरूरत नहीं, वन से मल्टीप्लाई करो डिवाइड करो कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो ये हो गया चार सौ इंटू टेन टू पावर कितना हो गया माइनस फोर हो गया, टेन टू पावर माइनस फोर। जो भी गिवन डाटा था वो दूसरी तरफ लेके और इधर क्या रहेगा हमारा एन रहेगा। यहाँ तक हमारा बताना काम है। अभी आगे का कैलकुलेशन क्या कर सकते हो आप अपने हिसाब से कर सकते हो, अपना मैथमेटिक्स लगा के, बट हम करा देते हैं, आप अपने तरीके से करिए। देखिए अभी क्या कर देते पहले एक जीरो दो जीरो तीन जीरो, एक जीरो दो जीरो तीन जीरो इतना काट दिए, और ये टेन टू द पावर जो फोर है इसको हम थोड़ा सा कलर चेंज कर देते हैं। ये जो टेन टू पावर फोर है ऊपर जाने के बाद क्या हो जाएगा, टेन टू द पावर माइनस है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस फोर हो जाएगा। क्या हो जाएगा प्लस फोर हो जाएगा। तो हमारे पास जो भी बचा है क्या बचेगा फाइनली, क्या बाकी रहेगा हमारे पास, इसको बराबर रीअरेंज कर देते थे।
Three into ten to power four. और आपको पता है टेन टू पावर फोर मतलब एक के ऊपर चार जीरो होते हैं। कितने होते हैं? एक के ऊपर चार जीरो होते हैं। और डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा, नीचे में हमारे पास four point four four multiplied by यहाँ पे क्या है फाइव, और ये बचा है हमारे पास फोर, मतलब चार, फोर इंटू फाइव कितना होता है ट्वेंटी होता है। तो हम डायरेक्टली ट्वेंटी लिख देते हैं यहाँ पे, कितना लिख देते हैं ट्वेंटी। तो और से तीन, और से एक स्टेप बढ़ा देते हैं, तीन के ऊपर चार जीरो है, तीन के ऊपर क्या कर देंगे चार जीरो लिख देंगे, divided by four point four four, four point four four, ये हो गया four point four four multiplied by ये हो गया हमारा ट्वेंटी। तो अभी क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाइड बाय ट्वेंटी करेंगे तो ये जीरो जीरो क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो हमारे पास क्या बचा है यहाँ पे पॉइंट जा रहा है, गायब हो रहा है, ठीक है। तो क्या बचा है हमारे पास, हमारे पास बचा है थ्री के ऊपर तीन जीरो और डिवाइडेड बाय क्या है फोर पॉइंट फोर फोर और मल्टीप्लाइड बाय क्या है टू है। तो दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा एट पॉइंट एट एट हो जाएगा। कितना हो जाएगा एट पॉइंट एट एट। तो अभी सिर्फ इसका क्या करना है, डिवीजन करना है। कितना करना है, डिवीजन करना है। तो आठ से अगर डिवीजन करते हैं तो लगभग कितना आएगा, पॉइंट पॉइंट अगर देखेंगे तो आठ का कितना हो जाएगा लगभग आ, आठ तिया चौबीस हो जाएगा, मतलब लगभग तीन के आसपास कुछ ना कुछ हमारा आंसर रहेगा। तो आंसर देख लेते हैं, तीन के आसपास कहाँ पे है, बी पे, यानी कि अभी पूरा कैलकुलेट नहीं करेंगे क्यों, तो देखिए हमने क्या क्या सोचा है यहाँ पे, आप अपने तरीके से कर सकते हो। ये हो गया हमारा एट है, अंदाजे से पकड़ लेते हैं, एट पकड़ लेते हैं। एट से अगर डिवाइड करेंगे आठ तिया कितना होता है चौबीस होता है, तो लगभग चौबीस से मतलब तीन से हम डिवाइड कर सकते हैं, तो लगभग हम सोच सकते हैं कि हमारा आंसर क्या हो सकता है, तीन के आसपास हमारा क्या हो सकता है आंसर हो सकता है। पूरा कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, पहले देख लो। अगर दो तीन ऑप्शन होते तीन वाले तो हमें सॉल्व करना पड़ता था, बट अभी सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे इसका आंसर क्या रहेगा थ्री थ्री एट रहेगा, यानी कि बी आंसर क्या रहेगा बिल्कुल सही रहेगा। आप एक्यूरेटली कैलकुलेट करके दे सकते हो अगर आपके पास समय है तब, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, उसके बाद आगे का क्वेश्चन है, a fifty hertz step down transformer है जिसमें 400 टर्न्स है। क्या है इसमें 400 टर्न्स है। Primary and primary is connected to six thousand volt voltage supply, what will be the maximum value of flux generated, यानी कि और से फ्लक्स का वैल्यू निकालना है। इसमें क्या निकालना था, एन का वैल्यू निकालना था ना, एन निकालना था, ये एन का वैल्यू है, ठीक है। तो एन इक्वल्स टू यहाँ पे लगभग थ्री के आसपास जो भी हमारा आंसर आता है, जो भी यहाँ पे आंसर आता है हमने अंदाजे से निकाल दिया था, ठीक है। यहाँ पे अभी फ्लक्स निकालना है तो क्या हो जाएगा, तो देखिए और से हिंदी में भी पढ़ लेते हैं। एक 50 हर्ट्ज का परिणामित्र है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है, उसका घुमाव यानी कि नंबर ऑफ टर्न्स आपके पास एन का वैल्यू 400 है और यहाँ पे 600 वोल्ट है कि विद्युत आपूर्ति से जुड़ा है। कोर में उत्पन्न होने वाले फ्लक्स का मान निकालिए, यानी कि उसका फ्लक्स का वैल्यू निकालना है। और से हम यहाँ पे फार्मूला नहीं लिखा है, फार्मूला ठीक है, हमारा फार्मूला क्या होता है, E equals to four point four four और उसके बाद multiplied by N into F into flux होता है। ये हमारे पास फार्मूला है और इसमें क्या करना है, फ्लक्स का वैल्यू निकालना है, जो क्वेश्चन मार्क है, गिवन निकाल देते हैं। सबसे पहले हमें टर्न्स देखे 400, क्या देखे हमारे पास, फ्रीक्वेंसी देखे, सॉरी पहले फ्रीक्वेंसी देखे, फ्रीक्वेंसी लिख देंगे। फ्रीक्वेंसी का वैल्यू है 50 हर्ट्ज, कितना है फ्रीक्वेंसी का वैल्यू, 50 हर्ट्ज है। उसके बाद आगे में देखेंगे नंबर ऑफ टर्न्स कितना है, 400 है, तो ये हो गया एन का वैल्यू कितना हो गया, एन का वैल्यू हो गया 400। और से देखेंगे क्या देखें, वोल्टेज देखे हमें कितना देखे, छः सौ, छः सौ नहीं छः हज़ार है, तो ई का वैल्यू कितना हो गया, ई इक्वल्स टू लिख देंगे 6000, ठीक है। उसके बाद कुछ नहीं, अभी क्या निकालना है, फ्लक्स निकालना है, बड़ा सिंपल है। तो फ्लक्स निकालना है तो ये फ्लक्स की जगह फ्लक्स को छोड़ देना है, वैल्यू पुट कर देंगे तो क्या होगा, देखो ई का वैल्यू क्या है 6000, तो 6000 equals to 4.44 multiplied by N का वैल्यू कितना है 400 और मल्टीप्लाइड बाय एफ यानी कि फ्रीक्वेंसी कितना है हमारे पास 50 है, और मल्टीप्लाइड बाय फ्लक्स तो निकालना है तो इसको जैसे कि वैसे लिख देंगे। और ये पूरी की पूरी वैल्यू क्या करेंगे दूसरी तरफ लेके जाएंगे तो क्या होगा, मल्टीप्लाई का डिवाइड हो जाता है, यानी कि 6000 divided by 4.44 multiplied by 400 और से मल्टीप्लाइड बाय 50 और इक्वल्स टू क्या हमारे पास फ्लक्स यानी कि फाइव है। तो अभी देखेंगे ये जीरो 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 काट देंगे, काट देंगे, काट देंगे, काट देंगे, यानी कि तीन जीरो ऊपर और तीन जीरो नीचे के काट दिए। क्या बचा हमारे पास, छः डिवाइडेड बाय चार इंटू पाँच कितना होता है, चार पच्चे बीस होता है, मतलब फोर इंटू फाइव ट्वेंटी होता है। तो फोर पॉइंट फोर फोर और मल्टीप्लाइड बाय कितना है ट्वेंटी है, कितना है मल्टीप्लाइड बाय ट्वेंटी है। तो इसको ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा, तो देखिए फोर पॉइंट फोर फोर और मल्टीप्लाइड बाय क्या कर देंगे ट्वेंटी कर देंगे तो क्या होता है, तो देखिए जीरो से जीरो से नहीं, अभी डायरेक्ट ट्वेंटी से ही मल्टीप्लाई करते हैं, ट्वेंटी इंटू फोर एटी होता है, एटी का कितना लिखेंगे जीरो लिखेंगे और एट हमारे पास क्या रहेगा बचा रहेगा। और ट्वेंटी इंटू फोर कितना होता है एटी होता है, एटी प्लस एट कितना होता है एटी एट का एट और से एट बचा है। ट्वेंटी इंटू फोर कितना होता है एटी होता है, एटी, एटी प्लस एट कितना होता है एटी एट होता है, यहाँ पे और से एटी एट, तो यहाँ पे देखेंगे तो दो पॉइंट का है, दो डिजिट के बाद पॉइंट है, तो यानी कि हम लिख देंगे यहाँ पे six divided by eighty eight point eight eight. बस इसका कैलकुलेशन करेंगे तो जो भी आएगा हमारा काय का वैल्यू रहेगा, फ्लक्स का वैल्यू रहेगा। तो देखिए फ्लक्स का वैल्यू रहेगा तो हम इसको कैलकुलेट कर देते हैं, अभी अंदाजा लगा देंगे, पूरा कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। लगभग 88 है, तो देखो पहली बार इसका डिवीजन होता है क्या, पहली बार 88 6 को डिवाइड कर ही नहीं सकते, तो ये हो गया जीरो पॉइंट दे देंगे और इसके ऊपर क्या आ जाएगा जीरो आ जाएगा। उसके बाद और देखेंगे क्या 60 को 88 से डिवाइड कर सकते, नहीं कर सकते, यानी कि और से यहाँ पे जीरो आ गया, और से जीरो आ गया, तो और से हमें एक जीरो देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये डिवीजन करने का तरीका है, आप अपनी तरीके से कर सकते हो। अभी 88 से, अभी 88 का अगर पाड़ा नहीं आता, सीधा सीधा 88 को है ना हम 9 कंसीडर कर लेते हैं फिलहाल के लिए, मतलब 9 से अभी डिवीजन करने की कोशिश करते हैं। 9 से करेंगे तो कितना होता है, नौ चौ यानी कि नौ छः बार जा सकता है इसका डिवीजन, ठीक है। छः बार अगर जाता है तो नौ अच्छा सेवेंटी लगभग छः के आसपास आता है, आ, यानी कि 60 के आसपास इसका आ, जा, आ जाता है, 54 आ जाता है लगभग, यानी कि बराबर हमारा आंसर यहाँ पे सेट हो सकता है। तो यहाँ पे छः बार इसका डिवीजन हो सकता है 88 का लगभग। आप कैलकुलेशन करके देखिए अपने तरीके से, यहाँ पे जो भी आता है देखेंगे तो 0.06 के आसपास जो रहेगा ना वो हमारा आंसर रहेगा। तो यहाँ पे देख लेना है जीरो पॉइंट ये तो नहीं है, ठीक है, 0.06 वाला एक ही ऑप्शन है, मतलब ए पे। तो अभी पूरा कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, आप अपने अंदाजे से लगा सकते हो। लगभग आंसर हमारा क्या हो सकता है, 0.06 के आसपास हो सकता है। ऐसा करके आपको क्या करना है, सॉल्व करना है, तो पूरा का पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था। तो यहाँ पे क्या करते थे, इस क्लास को रोक देते और बाकी का इसके बाद वाले क्लास में कंटिन्यू करते। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आपको क्या करना है, वीडियो को एक लाइक करना है, आपके ज़रूरतमंद दोस्तों के साथ शेयर करना है, और आपके मन में कोई सवाल है या तो डाउट है तो आपको क्या कर देना है, कमेंट करना है। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी क्या कर देना है, सब्सक्राइब कर देना है। और इसके बाद का नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए नेक्स्ट वीडियो पे क्लिक करके देख सकते हो। तब तक के लिए ब्रेक लेते हैं, धन्यवाद।